किसी ने कहा इन्वेस्टमेंट का कोई सही समय नहीं होता, अगर इन्वेस्ट करना ही था तो आपको 10 साल पहले करना था, नहीं तो आज करना है। नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको इन्वेस्ट करने के बारे में कुछ नया टिप्स दूंगा। चलिए मेरे स्क्रीन पे।
Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो आज हम देखेंगे कैसे आप सिर्फ 1000 रुपीज़ इन्वेस्ट करके आप 30.9 लाख रुपीज़ पा सकते हो। वो कैसे, तो देखते हैं। उससे पहले मैंने आपको एक चार्ट दिखाना है। तो here is the chart, why investing in the US has given superior returns. इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जहां पर मैंने कहा कि जो आपका जो पोर्टफोलियो है उसको डाइवर्सिफिकेशन करना चाहिए, ताकि सिर्फ not only you invest in Indian stock market और crypto, you invest in global market also like US market. तो वो वाला वीडियो आप प्लीज़ देख लेना। तो यहाँ पर भी मैं एक रीज़न बता रहा हूँ, दो रीज़न बता रहा हूँ कि क्यों आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। पहली बात तो रीज़न नंबर 1 है, जो यूएस मार्केट का जो परफॉर्मेंस है वो इंडियन स्टॉक मार्केट से बेटर है, क्योंकि यूएस मार्केट बहुत पुराना है, कम से कम 200 साल पुराना है उसका। और इंडियन मार्केट का जो स्टार्ट हुआ स्टॉक्स मार्केट, वो हार्डली 90s में स्टार्ट हुआ था। तो ऑब्वियसली उसका जो मैच्योरिटी है वो बहुत ही अप हो गया। तो यहाँ पर लिखा था the US stock market Dow Jones index for example outperform the Indian stock market BSE Sensex over the last 10 years. Last 10 साल में आप देखोगे इस चार्ट पे तो उसका जो ऑरेंज वाला चार्ट है तो वो यूएस मार्केट का है, ये बीएसई सेंसेक्स मतलब ये बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का सेंसेक्स है। तो ऑब्वियसली देख पा रहे हो आप, उसका परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छा हुआ लास्ट 10 ईयर्स में। सो ऑलमोस्ट 135% रिटर्न दिया है। रीजन नंबर 2, जो रूपी का जो वैल्यू है वो डेप्रिशिएट हो रहा है कंपेयर टू आपका यूएस डॉलर, क्योंकि अगर देखा जाए 10 साल पहले जो रूपी का वैल्यू था यूएस डॉलर के साथ अराउंड 50 रुपीज़ 45 रुपीज़ के आसपास था, लेकिन आज उसका प्राइस हो गया 77 पॉइंट समथिंग। तो जो वैल्यू है वो धीरे धीरे डिप्रिशिएट हो रहा है। ये हालांकि ये अच्छा नहीं है इंडिया के लिए, लेकिन हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं by investing in US market. ठीक है, तो in the past 10 years the US dollar to INR exchange rate has declined 44%। आप देख पा रहे हो यहाँ पर 44% डिक्लाइन हो गया। So compounded over 10 years this has a significant negative impact towards our return. ठीक है, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि दो Dow Jones, BSE Sensex and BSE dollar का जो ग्राफ है किस तरह से निकल रहा है लास्ट 10 इयर्स में। तो कितना अच्छा होता, what if you had invested 1000 in Microsoft every week. अगर हर हफ्ते अगर 1000 रुपीज आप इन्वेस्ट करते हैं माइक्रोसॉफ्ट में लास्ट 10 इयर्स में, तब आपका रिटर्न कितना होता? तो आपका रिटर्न होता है अराउंड 27.5 लाख लास्ट 10 इयर्स में, ठीक है। सिमिलरली अगर आप 1000 रुपीज एप्पल स्टॉक में इन्वेस्ट करते तो आपका जो प्राइस होता आज का दिन में 30.9 लाख होता। तो यही है SIP का मेन कॉन्सेप्ट या कंपाउंडिंग का जो मेन फंडा है, क्योंकि कंपाउंडिंग करते धीरे धीरे अगर इन्वेस्ट करते आप स्लोली SIP के थ्रू हर हफ्ते 1000 करके, तो आपका कितना होता अराउंड इन टोटल इन्वेस्टमेंट होता 52 इंटू 1000 इंटू 10 साल, सो अराउंड आपका इन टोटल इन्वेस्टमेंट होता 5,22,000। तो टोटल 5,22,000 आप इन्वेस्ट करते हैं और आपको मिलते हैं लास्ट 10 इयर्स में ये 30.9 लाख। तो which is huge, मतलब ऑलमोस्ट 6 गुना बढ़ गया आपका पैसा। तो इसीलिए IND money जो यूएस स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं इंडियन पीपल के लिए, उसने SIP introduce किया, इंट्रोड्यूसिंग SIP या सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। इसका बेनिफिट क्या क्या है? बेनिफिट ये है कि invest as low as 500, पहले 500 रुपीज से आप इन्वेस्ट कर सकते हो। With SIP you can start investing just 500 each month and watch your investment grow and long term. Ride out market volatility, जो मार्केट वॉलेटिलिटी होगा मतलब जो आपका वैल्यू होगा एवरेज होगा, एवरेज हो जाएगा, वो रुपी कॉस्ट एवरेजिंग हो जाएगा उसका, ठीक है। और फ्लेक्सिबिलिटी, SIP के through you can do immense flexibility, you can increase decrease SIP amount in a single click. आप उसको इंक्रीज भी कर सकते हो, डिक्रीज भी कर सकते हो, डिपेंड ऑन your budget. तो इसी तरह आप स्लोली स्लोली आपका जो इन्वेस्टमेंट है प्लान है वो बढ़ा सकते हो आप। तो आपका अगर ये वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अभी इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को आप बजा दीजिए ताकि अगला जो वीडियो है आपके पास जल्दी पहुंच जाए। मैं आपका दोस्त Debajit, signing off. Happy investing.